हेलो नमस्ते, welcome और welcome back to the educational channel of Botany Adda में आप सभी का स्वागत है। सो गाइज, आज मैं आपको Bsc 1st Year Chemistry के Most Important Question दूंगी, जो कि एग्जाम के व्यू से देखा जाए तो काफ़ी इंपॉर्टेंट होंगे। हंड्रेड परसेंट तो नहीं बोल सकती, लेकिन यदि आप इन क्वेश्चन को अच्छी तरह से प्रिपेयर करते हैं तो आपका अस्सी से पचासी परसेंट जो पेपर है वो फंस ही जाएगा। ठीक है, तो जैसा कि आप सभी जानते हैं Chemistry में टोटल तीन पेपर होते हैं। तो सबसे पहले मैं आपको पेपर फर्स्ट यानी कि जो आपका फिजिकल Chemistry का होता है उसी के मैं आपको क्वेश्चन बताऊंगी। देखिए आप पेपर फर्स्ट फिजिकल Chemistry की यूनिट्स, यूनिट फर्स्ट एक गणितीय अवधारणाएं, मैथमेटिकल कॉन्सेप्ट और गैसीय अवस्था तथा आणविक गतियाँ, gaseous states and molecular velocities. Second unit है द्रव अवस्था, ठोस अवस्था, liquid state and solid states. Unit third है रासायनिक बल गतिकी, केमिकल काइनेटिक्स। उसके बाद यूनिट फोर्थ है रेडियो एक्टिवता एवं नाभिकीय रसायन, radioactivity and nuclear chemistry. Unit fifth है रासायनिक साम्य एवं कोलाइडी अवस्था विलयन, chemical equilibrium, colloidal state and solution. ठीक है, तो ये आपकी फिजिकल Chemistry पेपर फर्स्ट की यूनिट हो गई। चलिए अब मैं आपको इन यूनिट के अंतर्गत क्वेश्चन देती हूँ। सबसे पहली यूनिट है आपकी, इसके अंतर्गत क्वेश्चन नंबर फर्स्ट, लघु गुणक को निम्न बिंदुओं पर समझाइए। यानी कि लघु गुणक की आपको परिभाषा, प्रकार, लघु गुणक के भाग और नियम, इन चार पॉइंट को अच्छी तरह से प्रिपेयर करना है। ठीक है, इसके अलावा आपको लघु गुणक के अंतर्गत कुछ देखने की आवश्यकता नहीं है, ये चार टॉपिक इंपॉर्टेंट हैं। सेकंड क्वेश्चन है वांडरवाल समीकरण की व्युत्पत्ति कीजिए। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, अधिकतर एग्जाम में पूछा जाता है वांडरवाल समीकरण। ठीक है, इसके बाद थर्ड क्वेश्चन है आदर्श गैस से आप क्या समझते हैं, आदर्श व्यवहार से गैस के विचलन को समझाइए। ठीक है, क्वेश्चन नंबर फोर्थ है निम्नलिखित पर टिप्पणी लिखिए। औसत मुक्त पथ, संघट्ट आवृत्ति, संघट्ट व्यास, संघट्ट संख्या एवं वर्ग माध्य मूल वेग। इसके बाद क्वेश्चन नंबर फिफ्थ है मैक्सवेल बोल्ट्जमैन वितरण का वर्णन कीजिए। इससे संबंधित समीकरण को लिखकर इसमें प्रयुक्त संकेतों का अर्थ स्पष्ट कीजिए। ये भी मोस्ट Important Question है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है गैसों का अणुगति सिद्धांत क्या है, अणुगति सिद्धांत की मुख्य अभिधारणाएं लिखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है वांडरवाल समीकरण की सहायता से क्रांतिक स्थिरांकों पीसी, वीसी तथा टीसी की गणना कीजिए। गाइज मैंने आपको वांडरवाल समीकरण से रिलेटेड दो क्वेश्चन बताए हैं, दोनों ही क्वेश्चन वेरी इंपॉर्टेंट हैं, आपको इन दोनों क्वेश्चन को करना ही है। ठीक है, अब मैं आपको यूनिट सेकंड बताती हूँ। सबसे पहला क्वेश्चन है, द्रव क्रिस्टल को परिभाषित कीजिए तथा इसके प्रकार लिखिए। सेकंड क्वेश्चन है, द्रवों के पांच अभिलाक्षणिक गुण लिखिए एवं ठोस, द्रव तथा गैस व द्रव क्रिस्टलों में अंतर स्पष्ट कीजिए। थर्ड क्वेश्चन है, अंतरा अणुक बल को विस्तार से समझाइए और हाइड्रोजन आबंध क्या है उदाहरण सहित समझाइए। ये जो हाइड्रोजन आबंध है गाइस टू मार्क्स के लिए पूछा जाता है। क्वेश्चन नंबर फोर्थ है, इकाई अथवा एकक सेल को समझाइए। देन नेक्स्ट क्वेश्चन है, घनीय क्रिस्टल तंत्र में कितने प्रकार के क्रिस्टल जालक होते हैं, समझाइए। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, मिलर अंक से आप क्या समझते हैं और वाइस अंक और मिलर अंक से आप क्या समझते हैं, एक्सप्लेन कीजिए। देन नेक्स्ट क्वेश्चन है, त्रिज्या अनुपात क्या है, त्रिज्या अनुपात प्रभाव तथा समन्वय संख्या किस प्रकार एक दूसरे पर निर्भर करते हैं। इसके बाद है NaCl की क्रिस्टल की संरचना बनाइए एवं इसकी विशेषताएं लिखिए। टू मार्क्स के लिए पूछा जाता है अधिकतर गाइस। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्रिस्टल के सममिति का नियम और क्रिस्टलोग्राफ के नियम, इन दोनों नियम को आपको करना है। इसके बाद यूनिट थर्ड के अंतर्गत सबसे पहला क्वेश्चन है आपका, अभिक्रिया की कोटि निर्धारण की कोई तीन विधियों का वर्णन कीजिए। अभिक्रिया के कोटि निर्धारण की काफ़ी सारी विधियां दी गई हैं बुक में, सात से आठ लगभग, लेकिन आपको मैं जो तीन विधियां बता रही हूँ उनको करना है। सबसे पहला आपको समाकलन की विधि, सेकंड आपको अपकलन की विधि और थर्ड है ओस्टवाल्ड की विलगन विधि को करना है। ठीक है, इन तीनों विधियों को कर लीजिएगा आप। इसके बाद क्वेश्चन नंबर सेकंड है, टिप्पणी लिखिए। शून्य कोटि अभिक्रिया, प्रथम कोटि अभिक्रिया, द्वितीय कोटि अभिक्रिया। इसके अलावा आपको इन जो अभिक्रियाओं के समीकरण या फिर जो भी व्यंजक दिए गए हैं उनको करना है। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, हर साल एक क्वेश्चन ज़रूर पूछा जाता है, या फिर शून्य कोटि के ऊपर से, या फिर प्रथम कोटि के ऊपर से, या फिर द्वितीय कोटि के ऊपर से, लेकिन आता ही है एक क्वेश्चन। ठीक है, तो तीनों को आपको प्रिपेयर करना है, तीनों के आपको व्यंजक करना है। ठीक है, थर्ड क्वेश्चन है, आणविकता तथा अभिक्रिया की कोटि में अंतर लिखिए। फोर्थ क्वेश्चन है, सक्रियण ऊर्जा तथा आर्हीनियस समीकरण पर टिप्पणी लिखिए। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है गाइस, सक्रियण ऊर्जा और आर्हीनियस समीकरण। फिफ्थ क्वेश्चन है, अभिक्रिया वेग का संगठन सिद्धांत समझाइए और अभिक्रिया वेग का संक्रमण अवस्था सिद्धांत को समझाइए। ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, जो कि थ्री मार्क्स के लिए पूछा जाता है, अभिक्रिया वेग का संक्रमण अवस्था सिद्धांत। ठीक है, तो ये हो गई आपकी यूनिट फर्स्ट, यूनिट सेकंड और यूनिट थर्ड। अब मैं आपको यूनिट फोर्थ के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बताती हूँ। सबसे पहला है, रेडियो एक्टिवता से आप क्या समझते हैं, इनके विघटन का सिद्धांत क्या है। सेकंड क्वेश्चन है, नाभिकीय संलयन एवं नाभिकीय विखंडन अभिक्रिया में अंतर स्पष्ट कीजिए। गाइज ये जो टॉपिक है वेरी इंपॉर्टेंट है, नाभिकीय संलयन और नाभिकीय विखंडन। ये मान लीजिए आप हर साल क्वेश्चन बनता ही है ना, या फिर नाभिकीय संलयन से या फिर नाभिकीय विखंडन से। तो इन दोनों टॉपिक के अंतर्गत आने वाले सभी टॉपिक को आप कवर कर लीजिएगा, नाभिकीय संलयन और नाभिकीय विखंडन, ठीक है। थर्ड क्वेश्चन है, समस्थानिक किसे कहते हैं, इन्हें पहचानने के लिए थॉमसन की विधि चित्र सहित वर्णन कीजिए। फोर्थ क्वेश्चन है, टिप्पणी लिखिए, समभारिक, समन्यूट्रॉनिक, नाभिकीय विखंडन, नाभिकीय संलयन, ठीक है। फिफ्थ क्वेश्चन है, रेडियो कार्बन डेटिंग क्या है, इसकी सहायता से पौधों की आयु कैसे ज्ञात की जाती है, एक्सप्लेन कीजिए, ठीक है। सिक्स क्वेश्चन है आपका, अल्फा बीटा गामा विकिरणों में चार अंतर लिखिए और रेडियो एक्टिवता के अनुप्रयोगों को विस्तार पूर्वक समझाइए, ठीक है। तो ये हो गई आपकी यूनिट फोर्थ। अब आपको फिफ्थ और लास्ट यूनिट बता देती हूँ मैं। सबसे पहला क्वेश्चन है, द्रव्य अनुपाती क्रिया के नियम को समझाइए और केसी एवं केपी में संबंध स्थापित कीजिए। गाइज ये द्रव्य अनुपाती क्रिया का नियम जो है वो केसी एवं केपी में संबंध के रूप में भी पूछ लिया जाता है या फिर केपी और केसी में संबंध के रूप में भी पूछ लिया जाता है, तो आपको कंफ्यूज नहीं होना है। क्वेश्चन एक ही है बट अलग अलग टाइप से पूछ लिया जाता है। यदि आप द्रव्य अनुपाती क्रिया का नियम करते हैं तो उसमें केसी और केपी में संबंध कवर हो ही जाता है, ठीक है। इसके बाद सेकंड क्वेश्चन है, ली शातेलिए नियम क्या है, इसके किसी एक अनुप्रयोग का वर्णन कीजिए। थर्ड क्वेश्चन है, एक्सप्लेन कीजिए, जो कि थ्री मार्क्स के लिए पूछ लिए जाते हैं ये टॉपिक्स। काफ़ी इंपॉर्टेंट है। सबसे पहला है टिंडल प्रभाव, वैद्युत कण संचलन, हार्डी शुल्जे नियम, ब्राउनी गति, स्वर्ण संख्या, पायसीकरण, जेल और पायस। ये सभी टॉपिक करना ही है आपको, एक भी टॉपिक को नहीं छोड़ना है। इसके अलावा भी बहुत सारे टॉपिक दिए गए हैं जो कि इम्पॉर्टेंट नहीं है, जैसे कि साबुन की स्वच्छीकरण विधि और भी बहुत से दिए गए हैं, लेकिन मैंने नहीं बताया आपको क्योंकि वो इतने इम्पॉर्टेंट नहीं है। लेकिन इनको आपको छोड़ना नहीं है, ये जो मैं आपको बता रही हूँ, ठीक है। जैसे ब्राउनी गति हुआ, टिंडल प्रभाव हुआ, ये तो वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक ही हैं, ठीक है। इसके बाद फोर्थ क्वेश्चन है, कोलाइड क्या है, इसका वर्गीकरण एवं इसको बनाने की किसी एक विधि का वर्णन कीजिए और द्रव स्नेही और द्रव विरोधी कोलाइडों में अंतर स्पष्ट कीजिए, ठीक है। फिफ्थ क्वेश्चन है, कोलाइड के तीन उपयोग लिखिए। कोलाइड के जो उपयोग होते हैं, कोई तीन उपयोगों का आपको वर्णन करना है, ठीक है। तो ये हो गए आपका Bsc 1st Year Chemistry का पेपर फर्स्ट के Important Question. इसके बाद नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको पेपर सेकंड और पेपर थर्ड जो कि इनऑर्गेनिक और ऑर्गेनिक Chemistry होती है उसके मैं आपको क्वेश्चन दूंगी। सो गाइज मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो को लाइक और चैनल को subscribe ज़रूर करें। So thank you so much for watching.